श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, यदि आपके घर में कोई भी व्यक्ति हो, बड़ा हो छोटा हो, कोई भी व्यक्ति गुस्सा करता हो, बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और घर में कोई भी प्रेम भाव से नहीं रहता है, घर में क्लेश का माहौल रहता है, तो आपको गुरुवार के दिन ये सुंदर सा छोटा सा प्यारा सा उपाय ज़रूर करना चाहिए। हर एक घर में ये उपाय होना चाहिए ताकि उनके घर की ये जो समस्या है ये दूर हो जाए। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, कल गुरुवार का दिन है, बृहस्पतिवार है, तो कल गुरुवार के दिन ये सुंदर सा उपाय आप कर सकते हैं। यदि आपको बहुत ज़्यादा परेशानी है, आपके घर में रहने वाले लोग सुधर ही नहीं रहे हैं, आपने कितने ही प्रयास कर लिए लेकिन वो सुधरते ही नहीं हैं, यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा गृह क्लेश है, घर में सुख शांति नहीं है, तो इस उपाय को करने से आपके घर में सुख शांति होगी और आपके घर से गृह क्लेश दूर होगा ही होगा। बहुत आसान सा उपाय है। देखिए, करना क्या है, गुरुवार के दिन सुबह से लेकर के शाम तक जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं, यानी कि सूर्यास्त के पहले पहले आपको ये उपाय करना है। आपको मात्र एक स्टील का पात्र लेना है जिसके अंदर आपको दो चम्मच कच्चा दूध डालना है और उसके बाद शुद्ध जल उसके अंदर डालना है। ठीक है, उसके अंदर मात्र एक चुटकी हल्दी की आपको डाल देनी है। अब आपको क्या करना है, आपके घर के आंगन में जहाँ कहीं भी तुलसी जी हैं वहाँ पर जाना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए ये जो जल का पात्र है, पूरा जल जो है कच्चा दूध मिश्रित जल, ये आपको तुलसी जी में अर्पित कर देना है। जैसे ही आपने तुलसी जी में अर्पित करी, आपके घर की तुलसी जी हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप मंदिर में जो आंगन में तुलसी जी लगी रहती है ना, वहाँ पर भी ये आप अर्पित कर सकते हैं। देखो अब क्या करना है, जिन तुलसी जी में आपने ये अर्पित करा है उन्हीं तुलसी जी की जो मंजरी रहती है वो मंजरी आपको निकालना है। थोड़ी सी मंजरी आपको निकालना है और वो मंजरी तुलसी माता से प्रार्थना करके कि ये मंजरी मेरे जीवन के ग्रह क्लेश जो हैं वो सब दूर करेगी, मेरे घर में सुख शांति लाएगी, ऐसी आपको प्रार्थना करनी है और वो मंजरी आपको ले लेनी है। ठीक है, अब इस मंजरी को बिल्कुल चूर लेना है, पीस लेना है, पाउडर के फॉर्म में बना लेना है। इसके अंदर एक चुटकी हल्दी डालना है और इसके अंदर शुद्ध घी डालना है। ठीक है, घी भी डाल सकते हैं या तो पानी भी डाल सकते हैं। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इससे सबसे पहले आपके घर में भगवान विष्णु की फोटो हो, भगवान विष्णु के किसी भी अवतार की फोटो हो, तो उनका सबसे पहले आपको तिलक करना है और उसके बाद घर में जितने भी लोग हैं उनको भी इसका तिलक करवाना है, टीकी लगवानी है। अगर आप ऐसा करते हैं तो उस व्यक्ति के जीवन से सारा दुर्भाग्य दूर होता है, उसका जो मन है वो शांत होता है, उसके जीवन में जो भी वो गुस्सा करता है वो शांत होता है। और ये उपाय आपको केवल एक बार नहीं करना है, ये उपाय लगातार तीन से पांच गुरुवार आपको लगातार करना है। हर गुरुवार को आपको ये उपाय करना है। यदि आपके घर के बच्चे तिलक नहीं करते हैं तो आप क्या करना, तो आपको क्या करना है, तांबे का पात्र लेना है, उसके अंदर शुद्ध जल मिलाना है, तुलसी जी की मंजरी का ये जो पाउडर है ये मिलाना है, एक चुटकी हल्दी मिलाना है और उसके बाद इसका जो छिड़काव है उन उस व्यक्ति के ऊपर करना, घर के हर एक व्यक्ति के ऊपर करना, घर में हर एक कोने पर करना।
इस उपाय को करने से तुलसी जी की मंजरी का छिड़काव घर में करने से घर के अशुभ प्रभाव दूर होते हैं, गृह क्लेश दूर होता है। जिस भी व्यक्ति के ऊपर इसका छिड़काव करते हैं उसके जीवन से दुर्भाग्य दूर होता है। बहुत ही आसान सा ये उपाय है, तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं। दोनों में से एक उपाय करना है, तिलक कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप मंजरी के जल का ये, ये जो छिड़काव है वो कर लेना। कल ये उपाय करके देखिए, फायदा निश्चित ही होगा, क्योंकि तुलसी जी बहुत ज़्यादा पवित्र मानी जाती है और गुरुवार के दिन तुलसी जी का ये जल का छिड़काव तो बहुत ही प्रभावशाली होता है। तो इस उपाय को कल ज़रूर करना। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।